चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी economics की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर 14। ओके, अभी तक हम लोग 13 पार्ट देख चुके हैं। जिन लोगों ने नहीं देखे वो यहाँ पर क्लिक करके आई बटन यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, एक छोटा सा जो थ्री डॉट के बगल में होता है, इस पर क्लिक करिए तो हमारी पूरी सीरीज मिल जाएगी, वो आप देख सकते हैं। ओके, तो आज हम लोग क्या देखेंगे, आज हम लोग देखेंगे मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको हिंदी में कहते हैं सीमांत स्थायी सुविधा। क्या कहते हैं? सीमांत स्थायी सुविधा। अभी तक हम लोग क्या देख रहे थे, हम लोग देख रहे थे जो आरबीआई है एक कुछ टूल्स का यूज करती है अर्थव्यवस्था में तरलता को कम ज़्यादा करने के लिए। ओके, तो जो मौद्रिक नीतियां हैं उनके कुछ टूल्स हैं, उन्हीं को हम देख रहे थे। तो एक टूल्स कौन, कौन सा है, यही है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। क्या है, एक टूल है, एक उपकरण है। तो मैं आपसे पूछता हूँ मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी या फिर सीमांत स्थायी सुविधा क्या है, तो आपको बोलना है कि ये टूल है, मतलब उपकरण है जिसके माध्यम से आरबीआई कॉमर्शियल बैंकों को क्या देती है, ऋण देती है। तो ये क्या हो गया, कीवर्ड हो गया। ये क्या हो गया, कीवर्ड हो गया, एक ये ऋण देती है। दूसरा किसको, एक ये कीवर्ड है, एक ये कीवर्ड है, किसको, वाणिज्यिक बैंकों को। और देखिए इसमें एक बात जुड़ी हुई है, ओनली कॉमर्शियल बैंकों को, यानी केवल वाणिज्यिक बैंकों को ही लोन दिया जाता है। किसके तहत, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के तहत। यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है, इसके तहत जो आरआरबीज होती हैं और इसके अलावा जो कोऑपरेटिव बैंक होती हैं, ये चाहे अगर ऋण लेना तो वो नहीं ले सकती। आरबीआई भगा देगी कि हम तुमको नहीं देंगे। ओके, क्यों नहीं दोगे, क्योंकि तुम एक कॉमर्शियल बैंक नहीं हो। ओके, तो कॉमर्शियल बैंक क्या होती है, जब हम लोग बैंकों का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तब हम लोग देखेंगे कॉमर्शियल बैंक किसे कहते हैं, आरआरबी किसे कहते हैं, कोऑपरेटिव बैंक किसे कहते हैं, तो वो एक अलग टॉपिक है। ओके, अब देखिए यहाँ पर एक और कीवर्ड है कि ऋण देती है, लेकिन कौन सा ऋण, सिर्फ 24 घंटे के लिए ऋण दिया जाता है, सिर्फ 24 घंटे के लिए। अब आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे 24 घंटे के लिए किसको पैसे की आवश्यकता पड़ेगी। ओके, तो मैं आपको एक कंडीशन बताता हूँ। देखिए कई कारणों से बैंकों के लिए ज़रूरत पड़ती है कि वो एक दिन के लिए, दो दिन के लिए उन्हें ऋण चाहिए होता है, तो वो लोग इसके तहत ले सकते हैं। जैसे मैं आपको ये कंडीशन बताता हूँ बैंक रन की। ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक शब्दावली है बैंक रन। आप लोगों ने सुना भी होगा, मैक्सिमम लोगों ने हो सकता है ना सुना हो, तो मैं आज बता देता हूँ बैंक रन क्या है। कोई आपसे पूछे बैंक रन क्या है, तो आपको बोलना है बैंक रन एक वोकैब है, यानी कि एक शब्द है। कैसा शब्द है, ये किसके परिप्रेक्ष्य में यूज किया जाता है, ये मैं आपको बताता हूँ। मानते हैं एक बैंक है, जैसे एक्स बैंक है, जैसे कि अभी पंजाब नेशनल बैंक के बारे में काफ़ी रूमर्स उड़े थे। ओके, तो मानते हैं एक्स बैंक है। अब किसी ने कह दिया ये बैंक बंद होने वाली है, ये अफवाह उड़ गई। अब ये अफवाह उड़ गई कि ये बैंक बंद होने वाली है, फिर दिवालिया होने वाली है, तो इसमें बहुत सारे खाता धारक होंगे ना, अकाउंट होल्डर्स होंगे ना, अब ये सोचेंगे हमारा पैसा डूब जाएगा तो ये जल्दी जल्दी से जाएंगे और अपने अकाउंट से क्या करेंगे, पैसा निकालना स्टार्ट करेंगे। अब जो बैंक है बेचारी ये सारे पैसे तो रखती नहीं है, ये लोगों को ऋण के रूप में दे दी। किसके रूप में दे दी, ऋण के रूप में दे दी। अब इसके बाद पैसा थोड़ी ना, अब इन लोगों को कहाँ से दे, तो वो क्या करेगी, जल्दी जल्दी जाएगी आरबीआई के पास, बोलेगी हमको लोन चाहिए, ऋण चाहिए। तो वो किसके तहत देगी, वो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के तहत वो क्या कर सकती है, सिर्फ छोटे टाइम का, मतलब कुछ घंटे का वो लोन ले सकती है। ओके, तो यही कंडीशन क्या है, बैंक रन है। जब किसी भी बैंक की जो कंडीशन होती है, मतलब उसकी रूमर्स उड़ जाएं या फिर अफवाहें उड़ जाएं, तो ऐसी प्रोसेस में क्या होता है, वहाँ से बहुत बड़ी मात्रा में पैसे निकलने लगते हैं। तो इसी अवस्था को, इसी प्रक्रिया क्या, क्या कहते हैं, बैंक रन कहते हैं। तो बैंक रन की अवस्था, जब अवस्था उत्पन्न होती है तो बैंकों के लिए बड़ी मात्रा में पैसे की आवश्यकता पड़ती है, तो वो लोग किसका यूज कर सकते हैं, इसके तहत वो लोन ले सकते हैं। या फिर दूसरी कंडीशन हो सकती है, कोई बैंक है उसे पता है कि हमारे पास इतना पैसा डेली आ जाता है, लेकिन आज कोई लोन लेने कुछ लोग ज़्यादा आ गए, तो वो क्या करेगी, इसके तहत लोन ले लेगी और फिर बाद में इसको चुका देगी। ओके, तो आप लोग समझ गए कि बैंकों के लिए कम अवधि का ऋण की आवश्यकता क्यों पड़ती है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात है। ओके, देखिए जो नोट है ये आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। देखिए इसके तहत नंबर एक, इसके तहत केवल 24 घंटे के लिए रेट दिया जाता है, सिर्फ 24 घंटे के लिए रेट दिया जाता है, दिया जाता है। साथ में किसके लिए, सिर्फ और सिर्फ कॉमर्शियल बैंकों के लिए। और दूसरा एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है, जो एनडीटीएल है उसका 2.5% तक ले सकते हैं, यानी कि जो बैंक है उसकी कुल जमा राशि जितनी होती है उसका 2.5% तक लोन ले सकती है। हम लोगों ने देखा था जो रिपो रेट के तहत वो सिर्फ कितना ले सकती थी, अगर ओवरनाइट रिपो के तहत लेती है तो वो 0.25% ले सकती थी, और टर्म रिपो के तहत ले, लेना चाहती थी तो 0.75% एनडीटीएल का ले सकती थी। तो आपने यहाँ पर देखा इसके तहत अब वो ले सकती है तो ज़्यादा लोन ले सकती है, मतलब ज़्यादा लोन ले सकती है। ओके, कितना एनडीटीएल का 2.5% बहुत होता है। ओके, हज़ारों लाखों करोड़ में ये बनेगा जा करके। और साथ में इसमें जो एसएलआर की जो प्रतिभूतियाँ होती हैं वो भी रख सकती हैं। देखो जो रिपो रेट था हम लोगों ने देखा था, और जो हम इससे पहले देखे थे हम ओएमओ के बारे में, उसमें क्या था, उसमें वो एसएलआर में जो प्रतिभूतियां होती हैं, एसएलआर के रूप में जो प्रतिभूतियां बैंक रखती है उन्हें गिरवी नहीं रख सकती थी, आरबीआई को नहीं दे सकती थी, लेकिन इसमें दे सकती है। ओके, और जो वैल्यू है वो तो उतनी रहती है। और इसे कब लागू किया गया, तो इसे आरबीआई ने 9 मई 2011 को लॉन्च किया, मतलब लागू किया। ओके, और ये रिपो रेट इसकी जो दर क्या है, आप लोगों को ऐसा भी लग सकता है कि बैंक किस दर पर देती है, मतलब जब लोन देती है ना तो उसकी कोई ब्याज तो होती है ना, उसका कोई रेट तो होता है, तो वो रेट क्या होता है, वो थोड़ा ज़्यादा रहता है, किससे, रिपो रेट से ज़्यादा रहता है, मतलब प्लस में रहता है रिपो रेट से, कितना प्लस में रहता है। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है। ओके, क्या यहाँ पर पहले रहता था एक परसेंट ज़्यादा रहता था, फिर zero point five zero percent ज़्यादा रहता था, फिर zero point two five percent ज़्यादा रहता था, लेकिन वर्तमान में कितना है? Zero point six five percent. Okay, zero point six five percent. तो आपको पता है रिपो रेट अभी कितना चल रहा है? रिपो रेट चल रहा है अभी लगभग में चार परसेंट। तो आपको अगर मैं पूछूं रिपो रेट चार परसेंट है तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट कितना होगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आपको क्या करना है, इसमें जोड़ देना है, तो ये बताना है। ओके, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। देखिए स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी ये भी इसी की तरह है सेम, लेकिन इसमें भी आप देख लीजिए इसमें क्या है। देखिए दोस्तों ये अभी उपलब्ध नहीं है। इसे कब लागू किया गया था? ये इसे इसे आरबीआई संशोधन अधिनियम 2006 है, इसके तहत इसको समाप्त कर दिया था। ओके, अब लेकिन यहाँ पर आप दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, आखिर इसे बंद कर दिया तो क्या है, तो इसे हम दोबारा क्यों पढ़ रहे हैं? तो हम इसे दोबारा इसलिए पढ़ रहे हैं कि जब डीमोनेटाइजेशन हुआ था, मतलब विमुद्रीकरण हुआ था, जब 500 और 1000 के नोट बंद करे गए थे, उस समय बैंकों को इसी के तहत ऋण दिया गया था। इस व्यवस्था में क्या होता है, इस व्यवस्था को भी आप अच्छे से समझ लीजिए। देखिए इस व्यवस्था में क्या होता है, आरबीआई बैंकों के लिए ऋण देती है, लेकिन ऋण देती है तो मैंने आपको बताया था ऋण देगी तो क्या देगी, उसे एक ब्याज दर होगा ना उसका, तो ब्याज दर होगा। अभी तक हमने देखा था सब में रिपो रेट से ज़्यादा था। ओके, सब में रिपो रेट से ज़्यादा ब्याज दर थी, लेकिन यहाँ पर यही महत्वपूर्ण बात होती है कि वो इस प्रक्रिया के तहत अगर वो एसडीएफ के तहत ऋण लेती है या देती है तो वो क्या कर सकती है, रिवर्स रिपो रेट और रिपो रेट से कम दर पर देती है और लेती है। अगर उसे लेना है तो वो रिवर्स रिपो रेट होगा, उससे भी कम पर ऋण मतलब ऋण ले लेगी। और अगर किसी बैंक को आवश्यकता होगी तो वो रिपो रेट से भी कम दर पर, जैसे रिपो रेट अभी चार परसेंट चल रहा है तो इसके तहत अगर वो देना चाहेगी तो वो एक परसेंट या फिर दो परसेंट जितने पर देना चाहेगी दे सकती है। मतलब इसमें रेट बहुत कम होता है। ऐसी स्थिति कब आती है? ऐसी स्थिति जब आती है, जैसे कि ये समझिए डिमोनेटाइजेशन हुआ था। अब डिमोनेटाइजेशन के समय क्या हुआ, किसी बैंक को बहुत ज़्यादा पैसे की आवश्यकता एकदम पड़ी और बहुत सारी ऐसी बैंकें थी जिनके पास बहुत अतिरिक्त पैसा आ गया। जैसे बहुत सारे लोग थे, सभी ने जाकर के अपना पैसा ले जा ले जा कर के कहाँ डाला, बैंकों में डाला। बहुत सारी बैंक थी जिनके पास बहुत सारे पैसे आ गए और बहुत सारी बैंक थी जिनके पास पैसों की कमी पड़ गई क्योंकि वहाँ से लोग ज़्यादा निकालने लगे। तो क्या किया, अगर वो ज़्यादा इंस्टेंट ज़्यादा रेट पर देती तो क्या होता, बैंक को घाटा होने लगता ना। तो उसने कहा चलो हम जो पुरानी व्यवस्था है उसके तहत नहीं बल्कि एसडीएफ के तहत जो ऋण है उसको लेंगे भी और देंगे भी। ओके, तो इसी को कहते हैं स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, जिसके तहत क्या किया जाता है, रेट को बहुत कम कर दिया जाता है। यानी कि रिवर्स रिपो रेट से कम दर पर वो ऋण लेती है आरबीआई और रिपो रेट से कम दर पर वो ऋण देती भी है। और इसमें एक महत्वपूर्ण बात होती है, इसको मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिए कि इसमें प्रतिभूतियां गिरवी नहीं रखनी पड़ती, यानी कि अभी तक हमने जितनी भी पढ़ी हैं उसमें केवल पहली ऐसी व्यवस्था है, मतलब पहला ऐसा ये टूल है जिसमें जो आरबीआई वो कहती है इन चीज़ों को आपको देने की आवश्यकता नहीं है, मतलब जो सिक्योरिटी है उसको देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वैसे ही बेचारे डिमोनेटाइजेशन हुआ, सभी बैंकों की हालत खस्ता है, मतलब एकदम परेशान है, और उनसे कह रहे हो तुम सिक्योरिटी भी दो पैसा भी लो, तो उन्होंने कहा चलो इस चीज़ को हम थोड़ा सिंपल बनाते हैं, जब विपरीत परिस्थितियाँ आ जाती हैं ओके तो इसका यूज किया जाता है, इसका हमेशा यूज नहीं किया जाता है। हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि डीमोनेटाइजेशन के समय आरबीआई ने इसका उपयोग किया था। ओके, तो आप लोगों को समझ में आ गया कि एसडीएफ क्या है। इसके तहत ब्याज दर होती है वो रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट से कम पर होती है और इसे इमरजेंसी में सिर्फ आरबीआई यूज़ करती है और इसमें जो प्रतिभूतियां होती हैं उसको गिरवी रखने की आवश्यकता नहीं होती है ऋण लेते वक्त। ओके, तो आपको समझ में आ गया। अब देखिए मैं एक साथ आपको ये सारी चीज़ें बताता हूँ। देखिए रिपो रेट और reverse repo rate, bank rate और यहाँ पर सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ एक साथ। अब देखिए इतनी सारी चीज़ें याद करने के लिए आप लोग परेशान रहेंगे, इन्हें कैसे याद करें, तो इन्हें देखिए याद करने का बहुत अच्छा तरीका है। देखिए आपको यहाँ पर एक चीज़ याद करना है, रिपो रेट। देखिए रिपो रेट आपने याद कर लिया तो आपको ये सब कुछ याद हो जाएगा। कैसे? देखिए रिपो रेट है जितना होगा उससे रिवर्स रिपो रेट हमेशा माइनस में होगा, और जितना माइनस में होगा उतना ही ये दोनों हैं ये क्या होंगे, प्लस में होंगे, उतने ही ये प्लस में होंगे। अब देखिए एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं। अभी क्या है, अभी जो रिपो रेट है वो चार परसेंट है, तो चार परसेंट है तो ये माइनस कर दीजिए, कितना माइनस कर दीजिए, zero point six five percent. Six five percent अगर आप माइनस कर देंगे इस चार परसेंट में तो आपको क्या मिल जाएगा, रिवर्स रिपो रेट की दर मिल जाएगी। इसी तरह आप इसमें कितना जोड़ देंगे, zero point six five percent अगर चार परसेंट पे आप जोड़ देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, बैंक रेट, या, या फिर आप यहाँ पर एमएसएफ निकाल सकते हैं। ओके, तो इसको कैसे निकालेंगे, चार में से अगर आप zero point six five percent इसको माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, three point three five percent, यानी कि आराम से निकल गया। आपने एक चीज़ याद की, उसमें से क्या हुआ, इतना घटा दिया और इतना जोड़ दिया तो आप लोगों को ये मिल जाएगा। इसी तरह आप इसमें जोड़ देंगे तो कितना मिलेगा, four point six five percent. Okay, और ये भी कितना होगा, four point six five percent. मतलब क्या हुआ, आपने एक चीज़ याद करी, सिर्फ रिपो रेट आपको देखना है। रिपो रेट आपने देख लिया तो आप यहाँ अगर न्यूज़पेपर में रिवर्स रिपो रेट के बारे में नहीं दिया रखा है, बैंक रेट के बारे में नहीं दिया रखा है, या फिर एमएसएफ के बारे में नहीं दिया रखा है, फिर भी आप इसकी रेट है वो याद कर सकते हो। तो आपको एक चीज़ याद करनी है और सारी चीज़ें आपको अपने आप याद हो जाएंगी। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाई पड़ी कि जो रिपो रेट है उससे हमेशा कम रहता है रिवर्स रिपो रेट, और रिवर्स रिपो रेट पर क्या होता है, आरबीआई ऋण लेती है, आरबीआई स्वयं ऋण लेती है और इसी ऋण को क्या करती है, रिपो रेट पर दूसरे लोगों को दे देती है। तो उसे देखिए कितने का लाभ होता है, इतने का लाभ हो जाता है बैंक को, मतलब आरबीआई को इतने का लाभ हो जाता है। और यही लाभ है, देखिए जो ये ब्याज दर है, ओके, ये ब्याज दर है, इससे हमेशा क्या रहता है, रिपो रेट से कम रहता है। कौन सा, रिवर्स रिपो रेट हमेशा कम रहता है। इससे क्या होता है, आरबीआई को लाभ हो जाता है। अब इससे लाभ का क्या करती है, इस लाभ का वो आपातकालीन जो कोष होता है उसमें जाकर के अपने लाभ को रख देती है। साथ में जो बैंकों के पुनर्गठन के लिए उसे पैसों की आवश्यकता पड़ती है उसमें इस पैसे का यूज़ कर लेती है। आरबीआई एमएसएस जो मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम हम लोग पढ़ चुके हैं, इसमें जो ब्याज देती है मैंने बताया था ना, आरबीआई अपने संसाधनों से जो इसका ब्याज का भुगतान करती है, तो संसाधन क्या है, यहाँ से ही उसको ये लाभ हो रहा है। ओके, इसके अलावा जो शेष बचता है, मतलब इसमें खर्च करने के अलावा जो शेष बचता है वो कहाँ दे देती है, वो शेष भारत सरकार को लाभांश के रूप में दे देती है। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको लग रहा होगा ये है, ये इतना ही हमेशा क्या कम ज़्यादा करना पड़ेगा, हमेशा 0.65% ही हमें जोड़ना घटाना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है। देखिए ये पहले 1% के करीब में रहता था, मतलब चार, अगर यहाँ पर चार है तो एक पहले जोड़ना पड़ता था, लेकिन फिर इसको आरबीआई ने और कम कर दिया, फिर इसको 0.50% कर दिया, मतलब इस जो यहाँ पर जितना होता था उसमें से हमें कितना घटाना पड़ता था और कितना जोड़ना पड़ता था, इतना। ओके, 0.50%। फिर बाद में उसने 0.25% किया, लेकिन वर्तमान में कितना है, 0.65%। देखिए ये दोनों ये काफ़ी लंबे समय तक रहे थे, लेकिन अभी क्या है, कोरोना की वजह से अर्थव्यवस्था काफ़ी डिसमिस चल रही है, तो ये बहुत ज़्यादा आपको डिसबैलेंस देखने को मिलेगा। अभी कुछ समय पहले आरबीआई ने रिपो रेट और रिवर्स रिपो रेट था ये बराबर कर दिया था, मतलब दोनों 4-4% कर दिए थे। और, और ये बहुत ही रेयरेस्ट केस होता है कि ऐसा होता है कि दोनों को आरबीआई समान कर दे। तो अभी देखिए एक साल गुजर, गुजरने दीजिए, फिर से देखिए आरबीआई क्या करेगी, इस पर या इस पर ला करके छोड़ देगी। ओके, तो ये मैं आपको बता दूंगा, अपडेट करता रहूंगा, आप लोग मुझसे जुड़े, जुड़े रहिए टेलीग्राम पर, तो वहां पर मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। तो मैक्सिमम हमेशा ये रहता है, लेकिन वर्तमान में अभी कौन सा है, 0.65% ही आपको जोड़ना घटाना है, लेकिन पहले ये सीक्वेंस चलता था। ओके, तो अभी वर्तमान में कौन सा चल रहा है, ये चल रहा है। इसी के अलावा एक और शब्दावली है, इसको भी देख लेते हैं, लिक्विडिटी ट्रैप, तरलता संजाल। तरलता संजाल क्या है, देखिए मैंने अभी आपको बताया था आरबीआई है अपने टूल्स के माध्यम से क्या करती है, वो जैसे repo rate, reverse repo rate होता है, बैंक रेट होता है, इनके माध्यम से क्या करती है, वो जो बैंक होते हैं उनसे कहती है कि आप ग्राहकों को सस्ता रेट दो या फिर महंगा दो। ओके, आरबीआई क्या करती है, दरों में परिवर्तन करती है, लेकिन रियलिटी में क्या होता है, बैंक जो ग्राहकों के लिए, जो आम ग्राहक होते हैं, इन्हें जो ऋण देती है या फिर इनकी जो जमा राशि होती है आम निवेशकों की, मतलब हम लोग होते हैं, अकाउंट होल्डर होते हैं, हमें भी तो अपनी जमा राशि पर एक ब्याज मिलता है, इस पर वो घटाती बढ़ाती नहीं है। ओके, वो घटाती बढ़ाती नहीं। आरबीआई चाह रही है यहाँ से दर वो कम ज़्यादा कर रही है। ओके, रिपो रेट है, रिवर्स रिपो रेट है, इसमें वो परिवर्तन कर रही है और चाह रही है कि बैंक इसका लाभ किसको दे, आम उपभोक्ता को दे, तभी तो वो जाकर के मार्केट में मांग कम ज़्यादा करेगा ना। लेकिन बैंक क्या करती है, इसको वो स्वयं यूज कर लेती है। मतलब एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है और ये जो पैसा होता है, अतिरिक्त पैसा होता है, वो बैंकिंग व्यवस्था में ही फंस जाता है, वो बैंकिंग व्यवस्था में फंस जाता है। इसी को क्या कहते हैं, तरलता संजाल कहते हैं। आप देखिए लिक्विडिटी ट्रैप, ट्रैप का मतलब क्या होता है, एक जाल होता है ना, एक जाल होता है ना, लिक्विडिटी का मतलब तरलता। तो जो तरलता है ये किसमें फंस जाती है, एक तरह से जाल में फंस जाती है। किसके जाल में, जो बैंकिंग व्यवस्था है उसमें, क्योंकि ये बहुत सारा कॉम्प्लिकेटेड है। बैंक कह देती है हमें पहले घाटा हो रहा था तो उसकी भरपाई के लिए हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो बहुत से वो अपने कारण बता देती है या फिर कहती है हमारी लागत बढ़ गई है, तो वो क्या करती है, इन आप आम उपभोक्ता होते हैं उनके लिए लाभ नहीं देती है, उनके लिए ना लाभ नहीं देती है। इससे क्या होता है कि आरबीआई जो अपना लक्ष्य प्राप्त करना चाहती है वो नहीं कर पाती। तो इसी को कहते हैं लिक्विडिटी ट्रैप, यानी कि जो लिक्विडिटी है, तरलता है, वो एक जाल में फंस गई है। वो कौन सा जाल है, बैंकिंग व्यवस्था है वो जाल। ओके, तो आपको समझ में आ गया कि लिक्विडिटी ट्रैप किसे कहते हैं। अब मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।